हेलो दोस्तों, कैसे हो सभी लोग? आए सब अच्छे होंगे। और जैसे ही CSEB JE का रिजल्ट आया तब से बच्चे वेट कर रहे हैं कि सर CSEB JE का जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन है वो कब होगा, कैसे होगा, हमको कैसे इन्फॉर्म किया जाएगा और कितना दिन का हमको टाइम मिलेगा। तो सारी चीजें मैं आपको इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। देखिएगा कि आपके पास CSEB ने रिजल्ट जारी कर दिया है, आपको अपनी रैंक पता लग गई है, आपको अपने मार्क्स पता लग गए हैं और आपको यह भी पता लग गया है कि मेरा सिलेक्शन हो रहा है या नहीं हो रहा है। ठीक है, तो देखिएगा कि आपके पास जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन की जहां पे मैं बात करता हूं तो ये उनकी वेबसाइट पे अपडेट कर दिया जाएगा, या तो वेबसाइट पे अपडेट होगा, ठीक है, कि आपके पास यहां पे डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन हम वेबसाइट पे करवा रहे हैं, या दूसरी बात यह होगी आपको घर पे ई कॉल लेटर आ जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं कि अब वेबसाइट पे उन्होंने नोटिस निकाल दिया और एक दिन के अंदर सारा काम खत्म कर दिया और आपको पता भी नहीं चला। नहीं नहीं, आपको प्रॉपरली जैसे ही फाइनल कट ऑफ आपकी जारी होगी तो आपको आठ से दस दिन का टाइम मिलेगा, ठीक है, ताकि सभी बच्चों को पता लग जाए। तो CSEB की वेबसाइट पे आपको आठ से दस दिन का टाइम मिलेगा। पहले फाइनल कट ऑफ जारी होगी, उसके बाद नोटिस जारी होगा कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन इस तारीख से लेके इस तारीख तक होगा, ठीक है। अगर वेबसाइट पे ही करवाना है तो वेबसाइट पे भी करवा लेंगे, या उनको ई कॉल लेटर भेजना होगा तो वो ई कॉल लेटर भी आपके पास भेज देंगे। तो इस तरीके से आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका होने वाला है। अब यहां पे बात यह आती है कि कुछ बच्चे अभी भी डरे हुए हैं कि सर मेरा, मैं आसपास हूं, मेरा सिलेक्शन हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो कुछ तो उसमें है कि मेरे आसपास ही हूं, मैं मार्क्स को देख रहा हूं, एक मार्क्स या एक मार्क्स नीचे एक एक ऊपर, इस तरीके से है। लेकिन कहीं बच्चे ये हैं भाई होगा या ना होगा छोड़ो, ठीक है, हम अगले की टारगेट, अगले एग्जाम को टारगेट करते हैं, चाहे वो कोई सा भी एग्जाम्स हो गया। अभी हमारे पास करंट में क्या चीजें हैं, मैक्सिमम बच्चे हार मान चुके थे उसी टाइम पे जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ, क्योंकि सिलेक्शन होने वाले भी हम ही थे और, और आपके पास सिलेक्शन ना होने वाले भी हम ही थे, दोनों चीजें हम ही में से थी। लेकिन मैक्सिमम बच्चे अगले कदम आगे की ओर बढ़ाया और वो आरआरबी उनको सामने दिख रही थी और आरआरबी में उन्होंने फॉर्म भर दिया। और आपके लिए तो सबसे बढ़िया अपॉर्चुनिटी तो ये है कि इस बार जो आरआरबी में ना सबसे कम जो फॉर्म भरे गए हैं वो छत्तीसगढ़ में बिलासपुर जोन से भरे गए हैं। अब आप समझ लो कि वहां पे अच्छी खासी 88 इलेक्ट्रिकल की और मैकेनिकल की मिला के टोटली आपके पास आप समझिएगा 45, तो आपके पास 130 प्लस आपके पास इलेक्ट्रिकल की वैकेंसी है आपके पास बिलासपुर जोन में। इतनी अच्छी खासी वैकेंसी जहां पे आपको बिलासपुर जोन आपको मिलने वाला है। तो मैक्सिमम बच्चे लग चुके थे और जो बच्चे नहीं लगे हैं मेरे भाई, टाइम वेस्ट मत करो। आरआरबी एक अच्छा एग्जाम है, छोटा एग्जाम नहीं है। आपके स्टेट में ही जॉब मिल रही है, आपके जोन में ही जॉब मिल रही है। तो जैसे ही आपके पास 2024, 25 के अंदर मिड ऑफ में आपके पास देखना आपको दूसरा नोटिफिकेशन आपके पास जारी हो जाएगा। लेकिन जब आपके पास CSEB का नोटिफिकेशन आपका जारी होगा तब आपको टाइम नहीं मिलेगा।
आपको टाइम मिलेगा सर हमारे पास दो से तीन महीने का, क्योंकि आपके पास सीजी व्यापम इतना टाइम नहीं देता है और उस टाइम पे भी आपका सिलेक्शन नहीं होगा। लेकिन अगर आप अपनी प्रिपरेशंस को अभी कंटिन्यू मोड में रखते हो, इसी फ्लो में रखते हो कि यार आरआरबी है, आरआरबी का सीबीटी वन दिसंबर के तकरीबन हम मान के चलते हैं कि वहां तक हो जाएगा और सीबीटी टू आपका अप्रैल तक जाएगा, तो आप कंटिन्यू पढ़ाई के फ्लो में हो और अप्रैल के बाद अगस्त के तकरीबन आपको यहाँ पे सी CSEB JE का दोबारा नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा। तो आप समझो कि आपके पास नोटिफिकेशन जब जारी होगा तब तक आप पढ़ाई के माहौल में हो, क्योंकि आप एक एग्जाम की जब तैयारी कर रहे हो ना तो आपकी मेहनत बेकार नहीं जाएगी। इस दौर में आपने बहुत सारे क्वेश्चंस किए होंगे तो आप उन बाकी के फ्रेशर बच्चों से बहुत आगे होंगे जो उस टाइम पे प्रिपरेशंस करेंगे। नहीं तो भैया 2025 में जो वैकेंसी आने वाली है वो उसमें भी आप अपना नाम लिस्ट से बाहर निकाल लोगे, ठीक है। तो जो बच्चे कर रहे हैं मेरे भाई कंटिन्यू मोड में करते रहिएगा। और आप लोगों के लिए या तो बेटर अपॉर्चुनिटी दी है यार हमने। देखो वही बेच है जहां पे अभी तक इंडिया में एक भी प्लेटफॉर्म नहीं है जिसने इतनी कम वैकेंसी पे 265 सिलेक्शंस दिए हो, और 265 का भी हमारे पास करंट डाटा है। आप देखो ना भाई, फोर्थ रैंकर हमारा, सेकंड रैंकर हमारा, ओके फिफ्थ रैंकर हमारा, तो टॉप टॉप हंड्रेड के अंदर भी कितने रैंकर हैं और आपके पास टू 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 हंड्रेड के अंदर भी हमारे कितने रैंकर हैं। तो फाइनल अभी जारी होगा तब आपको पता लग जाएगा। तो मैंने इंटरव्यू भी कंडक्ट किए बच्चों के, वही बैच धनुष बैच जिससे बच्चे सिलेक्ट हुए और वही बैच जिससे बच्चे सिलेक्ट नहीं हुए, ठीक है। मैं दोनों की बात करता हूं क्योंकि फेलियर की कोई बात नहीं करता ना, मैं दोनों की बात करता हूं। वही बच्चे हैं जो उस बैच से पढ़े और वही बच्चे हैं जो उससे फेल हुए हैं। लेकिन कुछ बच्चों ने अच्छी मेहनत की, उन्होंने उसी चीज को टारगेट किया कि नहीं भाई मेरे को पेपर निकालना है। तो ऐसा नहीं कि बाकी के बच्चों ने मेहनत नहीं, उन्होंने की, लेकिन वो सही चीजों को सही टाइम पे यूटिलाइज नहीं कर पाए। तो ये गलतियां आगे जाके ना होए। और अभी से, क्योंकि मैक्सिमम बच्चे तो भैया हमारे पास जो धनुष बैच के थे उन्होंने लगा कि सर अब नहीं हो रहा, ठीक है, तो वो आरआरबी में लग चुके हैं और अभी उनकी आरआरबी की अच्छी प्रिपरेशन चल रही है। हमारा संकल्प बैच भी उस पर चल रहा है। और आपके लिए तो सबसे बढ़िया कि संकल्प बैच भी आपको उसी में मिल रहा है, CSEB JE भी आपको उसमें मिल रहा है, और 2025 में 31 दिसंबर तक आपको वो वैलिडिटी आपको मिल रही है, मतलब एक साल से भी ज्यादा की आपको वैलिडिटी मिल रही है। तो मेरे भाई टाइम वेस्ट मत करिएगा, आपका सिलेक्शन हो जाएगा, बस आप कंटिन्यू मोड में अपनी प्रिपरेशन रखिएगा। ओके, जिन्होंने नहीं लिया है मेरे भाई, आज ही जाके MasterPlus Education के एप्लीकेशन में धनुष 3.0 बैच ले लीजिएगा, उसमें लाइव क्लास भी है और आपकी रिकॉर्डेड बैच भी है। नहीं तो 2025 की वैकेंसी भी आपके हाथ से चली जाएगी, क्योंकि इस दौर में आप अच्छे से अच्छे क्वेश्चंस को करोगे, आरआरबी के तगड़े से तगड़े क्वेश्चंस। आपको पता है बेसिक इलेक्ट्रिकल कोई चेंज होगा, मशीन कोई आपका चेंज होगा, चेंज होगा पावर इलेक्ट्रॉनिक्स, वो आपको धनुष बैच में मिलेगा, चेंज होगा एचवीडीसी एचवीएससी, वो आपको धनुष बैच में मिलेगा। तो आपको तो दोनों चीजें मिल रही है, ग्रुप और मिल रहा है आपको। तो भाई अरे ये टॉपर जो हमारे टॉपर्स आए हैं इतने सारे, तो ये सब कुछ आपको उसी में मिलेंगे। इनके सबके इंटरव्यू भी कंडक्ट किए मैंने यूट्यूब में।
उसी ग्रुप में मैं आपको ऐड करने वाला हूं, तो तैयारी करते रहिएगा, टाइम वेस्ट मत करिएगा। जब भी मेहनत करते हैं तो मेहनत कभी बेकार नहीं जाती है, ठीक है। बस कुछ बच्चे बेकअप हो जाते हैं, हार मान के चले जाते हैं, लेकिन मैं एक्सपेक्ट करता हूं कि जो बच्चा MasterPlus Education को फॉलो करता है तो आप कभी भी हार मत मानो, आपकी मेहनत कभी बेकार नहीं जाएगी, ठीक है। चलिएगा, thank you, take care, love you and good bye.